हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Target Teacher Exam Study पे। दोस्तों आज हम लेके आए डीएलएड प्रथम सेमेस्टर मॉडल प्रश्न 2020 बाल विकास एवं सीखने की प्रक्रिया। दोस्तों आज बात करेंगे 10 महत्वपूर्ण लघुत्तरीय प्रश्न। चलिए दोस्तों शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले आप सभी से रिक्वेस्ट है तो दोस्तों प्लीज़ चैनल को subscribe कर लीजिए अगर अभी तक आपने किया नहीं है तो साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको शीघ्र ही मिल सके। चलिए दोस्तों बिना देरी के हुए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों आज का पहला क्वेश्चन है, कुसमायोजन से आप क्या समझते हैं? तो व्यक्ति तथा वातावरण के मध्य असंतुलन की असंतुलन ही कुमस कुम समायोजन है, कुसमायोजन है। गेट्स के अनुसार कुसमायोजन व्यक्ति और उनके वातावरण में असंतुलन का उल्लेख करता है। कुसमायोजन से संबंधित व्यक्ति कुसंबंध कुसमायोजित व्यक्ति कहलाता है, जो अपने आप को अपने परिवेश के अनुकूल नहीं बना पाता है। ऐसा व्यक्ति दुखी रहता है तथा समाज से कटा रहता है। कुसमायोजन का मुख्य कारक कारण है व्यक्ति के विकास में बाधा आना। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्यक्तिगत भिन्नताओं से आप क्या समझते हैं? प्रायः देखा जाता है कि दो व्यक्ति एक जैसी कोई समानता नहीं, समानता रखते हुए भी उनके व्यवहार एवं रहन सहन में काफ़ी विभिन्नताएं होती हैं। इसी विभिन्नता को व्यक्ति भिन्नता कहा जाता है। दोस्तों इसका महत्व होता है व्यक्तिगत विभिन्नताओं का सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि इनके आधार मानकर हम वर्गीकरण कर सकते हैं एवं अंतर स्पष्ट कर सकते हैं। शिक्षा मनोविज्ञान में व्यक्तिगत भिन्नताओं के माध्यम से हम यह जान सकते हैं कि कि किसी व्यक्ति के सीखने कार्य करने की योग्यता कितनी और कैसी है। दोस्तों इसका व्यक्तिगत भिन्नता का ये महत्व होता है जिससे नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट इसमें है व्यक्ति भिन्नता के प्रकार। दोस्तों बुद्धि में विभिन्नता होती है, जो प्रत्येक बालक होते हैं, जो बुद्धि में प्रत्येक बालक एक जैसा नहीं होता है। नेक्स्ट है शारीरिक विभिन्नता। दोस्तों शारीरिक विभिन्नता भी प्रत्येक बालक में अलग अलग पाई जाती है। कोई दोस्तों कहने का मतलब कोई पतला, कोई दुबला, कोई किसी का स्वास्थ्य अच्छा। तो दोस्तों इसमें रचना आदि के आधार पर भी मोटे पतले आदि शरीर विभिन्नता पाई जाती है। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है ध्यान या अवधान क्या है?
यह कितने प्रकार का होता है? ध्यान को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक कौन कौन से हैं? दोस्तों, ध्यान या अवधान, ध्यान मन की वह प्रक्रिया है जिसमें मनुष्य अपने मन को अधिक पदार्थों से हटाकर एक ही पदार्थ पर एकाग्र एकाग्र करता है, उसे ध्यान कहते हैं। दोस्तों, ध्यान रुचि पर आधारित होता है। जब किसी कार्य को हम बड़े ही ध्यान से करते हैं तो उसका परिणाम अच्छा मिलता है। दोस्तों, ध्यान के प्रकार की बात करेंगे तो ध्यान ऐच्छिक ध्यान और अनैच्छिक ध्यान दो प्रकार का होता है। दोस्तों, बात करते हैं ऐच्छिक ध्यान में जब हम अपने इच्छा के अनुसार किसी कार्य, किसी पर अपना ध्यान केंद्रित करते हैं तो उसे ऐच्छिक ध्यान कहते हैं। दोस्तों, जब अनैच्छिक की बात करेंगे, जब बिना इच्छा के किसी कार्य पर, किसी वस्तु पर हमारा ध्यान केंद्रित हो जाता है या कराया जाता है तो उसे अनैच्छिक ध्यान कहते हैं या ध्यान अस्थायी होता है। दोस्तों, अब बात करेंगे ध्यान को प्रभावित करने वाले प्रमुख कारक कौन-कौन से हैं। तो ये प्रमुख कारण निम्न हैं। नंबर एक है उत्तेजना की नवीनता। दोस्तों, नवीन वस्तुएं, नए खोज हमारा ध्यान आसानी से आकर्षित करते हैं। दूसरा है उत्तेजना की गति। गतिशील वस्तुओं पर ध्यान संरचना से आता है, सरलता से आता है, जैसे चलती ट्रेन। तो दोस्तों, ध्यान को प्रभावित करने वाले उत्तेजना की नवीनता, उत्तेजना की गति और तीसरा है रुचि। हमारी जिन चीज़ों में रुचि होती है उस पर ध्यान जाता है, जैसे संगीत का ध्यान बढ़े, ध्यान अच्छे गाने आदि पर हमारा ध्यान आसानी से, जिस पे हमारी दोस्तों रुचि होती है उस पे हमारा ध्यान आसानी से चला जाता है। दोस्तों, अब बात करेंगे विस्मरण या विस्मृति क्या है, कारण स्पष्ट कीजिए। दोस्तों, सीधा सा अर्थ होता है, सामान्य अर्थ में विस्मरण का अर्थ है भूल जाना। दोस्तों, जब हम किसी विषय के वस्तु के बारे में भूल जाते हैं तो वो विस्मरण या विस्मृति कहलाती है। किसी विषय वस्तु या घटना को चाहे कितनी ही गहराई से क्यों ना याद करें, उसे एक दिन अवश्य भूल जाते हैं, इसे ही विस्मरण कहते हैं। दोस्तों, मन के अनुसार ग्रहण किए गए तत्वों को धारण न करना ही क्या कहलाता है, विस्मृति कहलाता है। नेक्स्ट है दोस्तों, इसी में विस्मरण का महत्व, विस्मरण का कारण। दोस्तों, जो विस्मरण जो भूल जाते हैं इसका कारण क्या है? इसका कारण है समय का प्रभाव। आयु बढ़ने के साथ साथ इस स्मरण शक्ति भी कम होती जाती है। दूसरा है मानसिक रोग। दोस्तों, मानसिक रोग से ग्रसित व्यक्ति किसी बात को शीघ्र भूल जाते हैं। तीसरा है सीखने की दोषपूर्ण पद्धति। दोस्तों, यदि किसी विषय को गलत विधि से याद किया जाए तो वह शीघ्र ही विस्मृति हो जाती है। तो दोस्तों, विस्मृति क्या है, इसके प्रमुख कारण इस प्रकार थे।
अब बात करते हैं दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुद्धि क्या है, बुद्धि कितने प्रकार की होती है। दोस्तों इम्पोर्टेंट सारे क्वेश्चन हैं। दोस्तों दोस्तों अंत तक वीडियो को देखिएगा, आपको आपका आपके लिए वीडियो यूजफुल होने वाला है। दोस्तों बुद्धि है, बुद्धि सोचने की क्षमता है। बुद्धि में व्यक्ति के व्यक्तित्व का पता चलता है। और हमारे मनोवैज्ञानिक हैं बर्किंघम के अनुसार बुद्धि सीखने की एक योग्यता है। और दोस्तों बात करेंगे बुद्धि के प्रकार कितने होते हैं, तो दोस्तों थॉर्नडाइक महोदय ने बुद्धि को तीन प्रकार बताए हैं। नंबर एक है सामाजिक बुद्धि, दूसरा है स्थूल बुद्धि और तीसरा है अमूर्त बुद्धि। तो दोस्तों थॉर्नडाइक ने तीन बुद्धि के प्रकार बताए हैं। दोस्तों अब बात करते हैं थॉर्नडाइक के अनुसार सामाजिक बुद्धि किसे कहते हैं। तो दोस्तों कहते हैं सामाजिक बुद्धि, इसमें क्या होता है, इस बुद्धि में व्यक्तियों को समझने तथा उसके साथ व्यवहार करने की योग्यता ही सामाजिक बुद्धि कहलाती है। और अब दूसरा है स्थूल बुद्धि। इस बुद्धि से अभिप्राय विभिन्न वस्तुओं को समझने तथा उनका प्रयोग करने की योग्यता से है। दोस्तों तीसरी है अमूर्त बुद्धि। इस बुद्धि से अभिप्राय गणित गणितीय संकेतों को समझने से है। तो दोस्तों ये बुद्धि किसे कहते हैं और ये बुद्धि के प्रकार थे। अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों है, शैशवावस्था में संवेगात्मक विकास का वर्णन कीजिए, 2004 के पेपर में पूछा गया है। दोस्तों इस वीडियो में अधिकतर क्वेश्चनों को उन्हीं को लिया गया है जो कहीं ना कहीं पेपर में पूछे गए हैं। दोस्तों क्रोध, भय, प्रेम, संवेग है। शैशवावस्था में शैशवावस्था में संवेगात्मक विकास दिखाई देता है। तो दोस्तों जो इस प्रकार है, क्रोध, बालक जब एक वर्ष से उम्र कम का भी होता है, क्रोध की अभिव्यक्ति क्रोध क्रोध की अभिव्यक्ति अधिगम तेजी अभिव्यक्ति अधिक तेजी से होता है। यदि इसकी दूध की बोतल उसके मुख से छीन ली जाती है और उसके प्रति गुस्सा दिखाता है, वह अपना पैर पटकता है, हाथ मारता है और चीखता है। तो दोस्तों क्रोध की जो संवेग है वो कहने का मतलब दोस्तों शैशवावस्था में इसका विकास हो जाता है। नेक्स्ट है दोस्तों प्रेम, वह अपने माँ को पहचानता है जिससे अलग होने पर शिशु रोने लगता है। तीसरा है दोस्तों शिशु में भय तो दिखाई देता है जिससे तेज बोलने पर वह रोने लगता है। तो दोस्तों शैशवावस्था में संवेगिक संवेग के तीन विकास हो जाते हैं। दोस्तों आप बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन ऐसा क्वेश्चन दोस्तों पूछा जा सकता है, प्रयत्न एवं भूल के सिद्धांत का अधिगम में क्या महत्व है। दोस्तों ऐसा एक क्वेश्चन पेपर में बने बनने के पूरे पूरे चांस हैं। तो दोस्तों एक शिक्षक को दैनिक शिक्षण में इस सिद्धांत का प्रयोग निम्नलिखित प्रकार से करना चाहिए। नंबर एक है छात्र प्रोत्साहन। दोस्तों इस सिद्धांत से स्पष्ट होता है कि छात्रों को सीखने और प्रोत्साहित करने के लिए उनमें प्रेरणा, लक्ष्य, उद्देश्य का होना आवश्यक है। अतः प्रयत्न भूल द्वारा छात्र प्रोत्साहित होते हैं। अब बात करेंगे नेक्स्ट दूसरा है इसका अधिगम में महत्व थॉर्नडाइक के सिद्धांत के प्रयत्न भूल के सिद्धांत का है स्वकार्य की प्रवृत्ति में विकास। दोस्तों इसमें क्या होता है, बालकों में स्वयं कार्य करने की प्रवृत्ति का विकास होता है। दोस्तों छात्र अपने कार्य को स्वयं करना सीखें, समस्या का समाधान स्वयं करें ताकि वो अपने अपने में विश्वास पैदा करें। प्रयत्न भूल के द्वारा बच्चों में नैसर्गिक प्रतिभा का विकास होता है। दोस्तों इसका है तीसरा अधिगम में महत्व है अभ्यास पर बल। दोस्तों छात्रों में अभ्यास का अर्थ प्रयोग एवं महत्व बताना चाहिए। प्रत्येक व्यक्ति अभ्यास से ही महान बनता है। नेक्स्ट है दोस्तों चिंतन शक्ति का विकास। दोस्तों इस सिद्धांत में बालकों का मस्तिष्क लगातार क्रियाशील रहता है, वह प्रत्येक प्रतिचार को तर्क शक्ति पर आधारित होकर चिंतन करता है या उसको समझता है। दोस्तों नेक्स्ट है दोस्तों समस्या समाधान। बालकों के सामने समस्या आती है, प्रत्येक स्थान पर शिक्षक उपलब्ध नहीं होता है। तो दोस्तों इसमें क्या होता है कि प्रयत्नों के द्वारा ही वो अपनी समस्या का हल खोज लेते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है दोस्तों समय और शक्ति की बचत। दोस्तों इसमें समय और शक्ति की बचत होती है। प्रयत्न एवं भूल के सिद्धांत के द्वारा सीखने पर बच्चों की शक्ति, धन, समय की बचत होती है। वह सही प्रतिचारों का चुनाव कर लेता है और उसका अभ्यास करके कार्य को शीघ्र सीख लेता है। दोस्तों नेक्स्ट पॉइंट है सभी वर्गों के लिए, बच्चों एवं बड़ों, मंद बुद्धि एवं प्रतिभाशाली सभी वर्गों के लिए यह सिद्धांत उपयोगी है। तो दोस्तों थर्न जैसा कि डॉक्टर मंगल ने लिखा है, थॉर्नडाइक ने अपने सिद्धांत द्वारा सीखने के उद्देश्य एवं लक्ष्य निर्धारित बनाने तथा अभिप्रेरणा को सीखने की प्रक्रिया का अमूल्य अंश बनाने का प्रयत्न किया है। दोस्तों अब बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है इम्पोर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों है, तो ये है कल्पना से आप क्या समझते हैं। दोस्तों 2016 के पेपर में पूछा जा चुका है। वस्तु का प्रत्यक्षीकरण, मानव मस्तिष्क में प्रतिमाओं को स्थापित करना व इन प्रतिमाओं में परिवर्तन करके नवीनता उत्पन्न कर देता है, इसी नवीन नवीनता का नाम कल्पना है। दोस्तों।
यथार्थता में अभूतपूर्व परिवर्तन करना ही क्या है, कल्पना है। नेक्स्ट है दोस्तों, वुडवर्थ ने कहा है कि कल्पना मानसिक हस्त व्यापार जब पूर्व यथार्थ तत्वों का व्यक्तिगत स्मरण करता है वह कल्पना प्रदर्शित करता है। मैकडूगल ने कहा है दोस्तों, कल्पना दूरस्थ वस्तुओं के संबंध का चिंतन है। तो दोस्तों आपको पेपर में एक आध अगर कल डिफिनीशन किसी राइटर की लेख हमारे मनोवैज्ञानिकों की अगर पता हो दोस्तों, ये एक एक डिफिनीशन याद करना और डिफिनीशन लिखना, साथ में अपने अनुसार अगर लिखने की कोशिश करना, लिख सकना तो दोस्तों और ये अच्छा रहेगा। चलिए दोस्तों शुरू कर, नेक्स्ट वीडियो है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन है, सृजनात्मकता क्या है? बालकों में सृजनात्मकता, सृजनात्मक क्षमता का विकास कैसे किया जा सकता है? क्रोन क्रो के अनुसार सृजना सृजनात्मकता मौलिक परिणामों को अभिव्यक्त अभिव्यक्त करने की एक मानसिक प्रक्रिया है। क्रो एंड क्रो के अनुसार दोस्तों बालकों में सृजनात्मक विकास, बालकों में सृजनात्मक विकास करने के लिए आवश्यक है उनके अध्यापक भी सृजनात्मक प्रवृत्ति के हों। दूसरे शब्दों में कहा जा सकता है कि अध्यापकगण साहित्य, कला, विज्ञान आदि क्षेत्रों में तरह तरह के सृजनात्मक कार्य प्रस्तुत करें। छात्रों में अभिव्यक्ति एवं प्रोत्साहन प्रोत्साहित कर प्रोत्साहित करने में समर्थ होने चाहिए। अध्यापकों को चाहिए कि वो छात्रों के कार्यों की प्रशंसा करें तथा सृजनात्मक कार्यों के प्रति उनकी अभिव्यक्ति अविश्वास, उनमें अविश्वास भरें। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, अंतिम क्वेश्चन है, विचार गोष्ठी प्रविधि की उपयोगिता को समझाइए। विचार गोष्ठी अनुदेशन परिस्थितियां उत्पन्न करने में एक प्रभावशाली प्रविधि है जिसके अधोलिखित उपयोग हैं। नंबर एक है, इस विधि के द्वारा शिक्षा के ज्ञानात्मक एवं भावनात्मक भावनात्मक उच्च उद्देश्यों की प्राप्त होती है। इससे प्रजातांत्रिक मूल्यों का विकास होता है। प्रस्तुतिकरण तथा तर्क करने की क्षमता का विकास होता है। सेमिनार का उपयोग करने से उत्तम प्रकार के अधिगम आदतों का विकास होता है। शिक्षार्थी की अधिगम में तन्मयता होने लगती है। सेमिनार प्रविधि शिक्षार्थी केंद्रित होती है। नेक्स्ट पॉइंट, यह स्वतंत्र अध्ययन को प्रोत्साहित करती है। नेक्स्ट पॉइंट है, इसके द्वारा वाद विवाद में भाग लेने तथा बोलने में कौशल का विकास होता है।
नेक्स्ट पॉइंट दोस्तों इस सेमिनार में शिक्षार्थी स्वाभाविक ढंग से सीखता है। और नेक्स्ट पॉइंट है, इससे आलोचनात्मक चिंतन का विकास होता है। नेक्स्ट पॉइंट है, शिक्षार्थी में सामाजिक तथा भावनात्मक गुणों का विकास होता है। नेक्स्ट है पॉइंट, प्रकरण संबंधी निरीक्षण अनुभवों के प्रस्तुत करने का अवसर मिलता है। तो दोस्तों ये रहे इम्पोर्टेंट क्वेश्चन। दोस्तों आशा करता हूँ आप सभी को वीडियो अच्छा लगा होगा। दोस्तों वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिएगा, साथ में चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा, साथ में बेल इसको बेल आइकन को प्रेस करिएगा और इस वीडियो को अपने दोस्तों को शेयर करिएगा। चलिए दोस्तों फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।